I P L दो हज़ार बाईस से बाहर नहीं हुई है चेन्नई सुपर किंग्स, अभी भी पहुंच सकती है प्लेऑफ में, बस करना होगा ये काम। जानेंगे पूरी खबर, चैनल को सब्सक्राइब करें। आईपीएल दो हज़ार बाईस से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आईपीएल दो हज़ार बाईस में चेन्नई सुपर किंग्स का प्रदर्शन अभी तक अच्छा नहीं रहा। चेन्नई सुपर किंग्स ने खेले गए दस मुकाबलों में से सिर्फ तीन ही मुकाबले जीते हैं। आपको बता दें, रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के खिलाफ भी चेन्नई सुपर किंग्स को हार का सामना करना पड़ा। रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने पहले बल्लेबाजी करते हुए बीस ओवर में एक सौ तिहत्तर रन बनाए थे, लेकिन इस लक्ष्य को भी चेन्नई सुपर किंग्स की टीम हासिल नहीं कर पाई और सिर्फ एक सौ साठ रन बना पाई। चेन्नई सुपर किंग्स को इस मुकाबले में तेरह रनों से हार का सामना करना पड़ा। अब यहां पर सबसे बड़ा सवाल है, क्या Chennai Super Kings Royal Challengers Bangalore के खिलाफ मुकाबला हारने के बाद आईपीएल दो हज़ार बाईस के प्लेऑफ की रेस से बाहर हो गई है या नहीं। आपको बता दें, वैसे तो चेन्नई सुपर किंग्स का प्लेऑफ में पहुंचना अब लगभग नामुमकिन है, लेकिन अभी तक officially Chennai Super Kings I P L दो हज़ार बाईस से बाहर नहीं हुई है। अब यहां से चेन्नई सुपर किंग्स का प्लेऑफ में पहुंचना न सिर्फ चेन्नई के प्रदर्शन बल्कि दूसरी टीमों की किस्मत पर निर्भर करेगा। चेन्नई सुपर किंग्स को कोशिश करनी होगी कि बाकी बचे हुए चार मुकाबलों में बड़े अंतर से जीत हासिल करे, जिससे कि अगर कोई ऐसी स्थिति बनती है जहां पर एक टीम चौदह अंकों के साथ प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई करेगी तो उस स्थिति में चेन्नई की टीम क्वालिफाई कर पाए। आपको क्या लगता है, क्या महेंद्र सिंह धोनी को आईपीएल दो हज़ार तेईस में कप्तानी करनी चाहिए? आप अपनी राय नीचे कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें।